नमस्कार दोस्तों, कोविड 19 के मद्देनजर मोरेटोरियम की क्या दोबारा से एक आवश्यकता है अथवा नहीं, इस विषय को लेकर के मैं आज आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूं। बेसिकली जनता जनार्दन जिस कष्ट के समय से अभी गुजर रही है उसमें मोरेटोरियम की दोबारा से क्या जरूरत हो सकती है, इसी विषय पर मैं अपने विचार भारत सरकार के समक्ष एक रिक्वेस्ट के रूप में इस वीडियो के थ्रू रखना चाहता हूं। तो दोस्तों, सबसे पहले मेरे दिमाग में ये बात आई, why moratorium is needed again. क्या मोरेटोरियम की वापस से अगर आवश्यकता है, ऐसा मैं प्रोवोक कर रहा हूं, ऐसा मैं कहना चाहता हूं, तो क्यों, इसके क्या कारण हो सकते हैं? The lockdowns at various states is barring self-employed community from continuing their income generating operations. निश्चित रूप से दोस्तों, जो सेल्फ एम्प्लॉयड कम्युनिटी है वो जो अब बहुत सारे स्टेट्स में इस समय लॉकडाउन चल रहे हैं, चाहे पार्शियल हो चाहे फुल हो, उनकी वजह से सेल्फ एम्प्लॉयड कम्युनिटी इस समय अपना काम नहीं कर पा रहे। और जब आपके पास में रेवेन्यू के सोर्सेज ही नहीं है, आपका रेवेन्यू जनरेटिंग एक्टिविटी स्टॉप्ड है, तो how would you be able to pay your EMIs? This gives a requirement of moratorium being provided by the government of India. The disturbance in business cycle will take time to settle, which enhances the requirement of moratorium. Because sir, अगर कोई बिजनेस साइकिल डिस्टर्ब होती है जो बड़ी मुश्किल से पिछली कोविड की पहली साइकिल से निकल करके आई, वो दोबारा से डीसेटल हो गई, दोबारा से डिस्टर्बेंस आ गई, तो इस साइकिल को दोबारा बनने में फिर टाइम लगेगा। और उस दौरान जब तक वो समय आए, जब तक वापस से साइकिल बैठे, तब तक के लिए भारत सरकार को एक क्लैरिटी के रूप में, चाहे RBI के द्वारा चाहे भारत सरकार की ओर से मोरेटोरियम पर स्पष्ट क्लैरिटी घोषणा आनी चाहिए। Even heavy expenses on health and family maintenance requires relaxation from EMI payment for at least 2 to 3 months. अगले कम से कम 2 या 3 महीने तक जब तक स्थिति क्लियर नहीं होती, हम सब कोविड से निकल करके आगे नहीं आते, तब तक के लिए दोस्तों जो heavy health and family maintenance expense हो रहे हैं उनको भी मेंटेन करने के लिए कहीं ना कहीं आपको ईएमआई से फॉर टाइमिंग लोगों को फ्री करना होगा। Continuous follow-up from banks and financial institution create severe pressure on public at large. देखिए सर, बैंक हो सकता है अपनी ओर से जब हम बैंकों के लिए बात करें तो बैंक बोलेगा कि साहब जब तक आप पेमेंट नहीं करोगे हमारी साइकिल कैसे चलेगी, मैं मानता हूं। लेकिन ये समय तो सर ऐसा समय है कि जहां जीवन पर ही संकट है, और जब जीवन पर संकट है तो एक बार के लिए किसे बचाना महत्वपूर्ण है, मेरे फाइनेंशियल सिस्टम को या मेरे देश की जनता को? तो जब मैं अपने देश की जनता की ओर सोचूंगा तो नेचुरली मेरा पहला काम है सर देश की जनता को प्रोटेक्शन दे, उन्हें फाइनेंशियल प्रोटेक्शन दिया जा सके, ताकि एक बार उन्हें एक फाइनेंशियल प्रोटेक्शन ये मिल जाए कि अभी आप ईएमआई पे करने की टेंशन ना करें, तो वो बाकी की बातों पर, स्वास्थ्य कारणों पर अपना ध्यान दे सके। And thereafter when they will be at comfortable position, they will come in a normal manner. And this moratorium is also needed my dear friends, because अगर गवर्नमेंट ऑफिशियली मोरेटोरियम पर नहीं बोलती तो सिबिल स्कोर लोगों के बिगड़ेंगे ईएमआई चेक्स वगैरह बाउंस होने से। तो इन सब कारणों से मैं ऐसा मानता हूं सर कि भारत सरकार को टाइम रहते, समय रहते मोरेटोरियम की घोषणा करनी चाहिए और ये मोरेटोरियम की घोषणा जनता जनार्दन के बेनिफिट में होगी। एक और प्रश्न सर जो मेरे दिमाग में आया, whether it's a final solution, क्या मोरेटोरियम एक फाइनल सॉल्यूशन है? तो आप भी मेरी तरीके से यहां पर आंसर देंगे कि no Bhatia ji, moratorium is not a final answer and it is not a final solution. I can understand, you can also understand, but अभी जो इमरजेंसी है सर उसमें मोरेटोरियम अगर आता भी है और उस मोरेटोरियम का एक नेगेटिव इंपैक्ट आपको फेस करना पड़ेगा in terms of enhancement in loan term, क्योंकि जब आप किस्त का भुगतान नहीं करते तो आपका जो इंटरेस्ट है वो भी कैपिटलाइज हो जाता है। तो बहुत सारे लोग उससे भी चिंतित होते हैं कि अरे साहब मेरी टर्म भाटिया जी 200 महीने रह गई थी, वो बढ़कर के दोबारा 220 महीने पहुंच गई मोरेटोरियम की वजह से, पिछले मोरेटोरियम में ही मुझे नुकसान हो चुका। तो मेरा उनको ये जवाब है सर कि आप अपने मोरेटोरियम के पीरियड की वजह से, अगर कोई व्यक्ति मोरेटोरियम में ईएमआई देना चाहे बहुत अच्छा, लेकिन जो नहीं दे रखा या नहीं देना चाहता उनके लिए क्या समाधान हो सकता है, how to cover that. I would advise them, once the income generation becomes normal, we may think of prepayment of loan. This will set off the impact of capitalization of interest. कि जो आपकी चिंता थी कि साहब मेरा तो इंटरेस्ट भी कैपिटलाइज हो गया भाटिया जी, मेरा लोन टर्म बढ़ गया, तो मेरा आपको एडवाइजरी ये है सर कि आप चिंता ना करें। अगर अभी मोरेटोरियम का बेनिफिट मिल रहा है, रीस्ट्रक्चरिंग का बेनिफिट मिल रहा है, अगर सरकार देती है, मैं तो निवेदन कर रहा हूं इस वीडियो के थ्रू, तो आप जरूर लें। और उसके बाद में जब आपकी फाइनेंशियल पोजीशन अच्छी हो जाएगी उस समय आप लोन का प्रीपेमेंट करना शुरू करें, तो you will be able to control the negative impact of such kind of moratorium और रीस्ट्रक्चरिंग। तो दोस्तों जो मोरेटोरियम के संदर्भ में मेरे विचार थे मैंने आपके समक्ष रखे। आपके सजेशंस से ये वीडियो और आगे तक पहुंच सकती है। हो सकता है भारत सरकार इन सजेशंस को सुन करके या आप जो सजेशन इस वीडियो के कमेंट्स में जोड़ें, हो सकता है उनको समझ करके जनता जनार्दन के लिए एक प्रैक्टिकल और इमीडिएट रिलीफ लाने की कोशिश करें। तो इसी शुभकामना के साथ कि आप एवं आपका परिवार कोविड के इस सेकेंड वेव से बचा रहे, आप सुरक्षित रहें, ये समाज स्वस्थ रहे, हमारा देश जल्दी स्वस्थ हो इस पर्टिकुलर व्यवस्था से, इस पर्टिकुलर परेशानी से उबरे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ सर बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।